हेलो एवरीवन, तो आज की वीडियो में रिव्यू करने वाला हूँ acrofy moisturizer का। तो ये काफ़ी लोग मुझसे पूछते रहते हैं कि भैया oily skin के लिए कोई moisturizer बता दो। ड्राई स्किन वाले तो इतने moisturizer यूज़ करते हैं, बट हम कोई moisturizer यूज़ करते हैं एक्ने होने लग जाते हैं, तो हमें कोई अच्छा moisturizer बता दो, हमें लगता है कि हमारी स्किन ड्राई हो रही है। तो आज की वीडियो में कंप्लीटली मैं बताने वाला हूँ, रिव्यू करने वाला हूँ acrofy moisturizer का। Acrofy भी बोल सकते हैं इसको, acrofy भी बोल सकते हैं। तो acrofy moisturizer का मैं रिव्यू करने वाला हूँ। ये moisturizer कैसा है, oily skin वाले इसको कैसे यूज़ कर सकते हैं, अच्छा है या नहीं है, मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस क्या रहा है इसके साथ में। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दो। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। ओके, तो ये acrofy moisturizer, तो इसे डॉक्टर रेड्डी कंपनी बनाती है, जो कि काफ़ी अच्छी फार्मास्यूटिकल कंपनी है। इसकी मिनोक्सिडिल वगैरह काफ़ी सारी चीज़ें आती है। तो ये moisturizer अगर आप देखोगे इस पे से कम्प्लीटली पैकेजिंग आ जाती है इसकी। और फ्रंट पे मेंशन देखा जाए तो क्या कुछ मेंशन है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे मेंशन है acne lotion for sebum control. तो ये आपके सीबम को कंट्रोल करता है। सीबम मेनली ऑयली मतलब ऑयल को बोला जाता है, तो ठीक है, वो आपकी स्किन पे आता है, उसको ये कंट्रोल करता है अगर आप इसको यूज़ करते हो, मेनली इसका ये कहना है। और सेकंड यहाँ पे मेंशन है इसकी क्वांटिटी की बात करें तो फिफ्टी ग्राम की आपको क्वांटिटी देखने को मिल जाती है, जिसका प्राइस फोर हंड्रेड फाइव हंड्रेड के आसपास रहेगा, ठीक है, इसके आसपास इसका प्राइस है। अभी मुझे पता नहीं, मैंने बहुत पहले इसको यूज़ कर रखा है। और non comedogenic है और फ्रेगरेंस फ्री भी है, ठीक है। non comedogenic का मतलब ये रहता है अगर आपकी स्किन पे ऑयल काफ़ी ज़्यादा आता है तो उसके कारण क्या आपकी स्किन पे यहाँ पे पोर्स रहते हैं, अगर वो पोर्स क्लोग्ड होने लग गए तो इसके कारण आपकी स्किन पे यहाँ पे एक्ने वगैरह, ब्लैक हेड्स, वाइट हेड्स ये सब बनने लग जाता है। तो इसलिए इस पे मेंशन है ये non comedogenic है। अगर oily skin वाले इसको यूज़ करते हैं तो ऐसी उनको कोई दिक्कत देखने को नहीं मिलने वाली कि उनके स्किन पे एक्ने पिंपल्स वगैरह बढ़ने लग जाएंगे या होने लग जाएंगे। अब मेनली क्या है कि ये जेल बेस्ड moisturizer है, ठीक है। अगर ड्राई स्किन वाला moisturizer oily skin वाले यूज़ करते हैं, जैसे कि वो क्रीम बेस्ड रहता है तो उसमें मॉइस्चर भी ज़्यादा रहता है, तो वो आप लोग यूज़ करते हो तो उसके कारण क्या रहता है आपके पोर्स स्किन के क्लोग्ड होने लग जाते हैं, यानी कि बंद होने लग जाते हैं, अच्छे से इनको हवा नहीं पहुंच पाती। Because ऊपर यहाँ पे ऑयल सा आ जाएगा, ऑयली सी हो जाएगी, डर्ट भी अट्रैक्ट काफ़ी ज़्यादा होगी, तो यहाँ पे आपके काफ़ी ज़्यादा एक्ने भी देखने को मिल जाते हैं, फंगल एक्ने भी होने लग जाते हैं। तो इसलिए ये moisturizer स्पेशली ये जेल बेस्ड रहता है। तो ये चीज़ आपको थोड़ा फंडा अच्छे से समझ आ गया होगा। अब मैं अंदर से आपको दिखा दूँ तो किस वजह से ये moisturizer आ जाता है, तो इस वजह से आपको ये देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ये पंप सा देखने को मिलता है, ऐसा नहीं कि बहुत पिचकारी सी निकल जाती है यहाँ पे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। नॉर्मली इसको प्रेस करने के बाद यहाँ पे moisturizer जेल फॉर्म में हल्का सा वाइट कलर ही रहता है इसका, बट जेल बेस्ड रहता है, ऐसा नहीं कि क्रीमी रहेगा। तो इसको अप्लाई करने के बाद ऐसा नहीं कि ये आपकी स्किन पे अलग सा ही दिखता है या आपको लगेगा कि ग्रीसी हो रही है स्किन। oily skin वाले जो moisturizer को यूज़ करता है तो उनको ये चीज़ लगने लग जाती है कि मेरी स्किन ग्रीसी हो रही है, बट इसके साथ में ऐसा आपको बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगा। इसके अगर इंग्रीडियंट्स की बात करें तो बहुत बड़ी लिस्ट आ जाती है, तो मैं एक एक पढ़ के नहीं बता पाऊंगा। जैसे ग्लिसरीन वगैरह, प्रोपेलिन ग्लाइकोल, नियासिनामाइड, नियासिनामाइड वगैरह इसमें देखने को मिल जाता है, जो कि मॉइस्चर का काम भी करता है और आपकी स्किन पर डार्क स्पॉट्स भी सही करता है नियासिनामाइड, उसके लिए भी काफ़ी सही रहता है। तो अब मैं आपको बता देता हूँ ये moisturizer आपको यूज़ कैसे करना है, कितने टाइम यूज़ करना होता है। तो देखो जैसे कि आप फेस वॉश करते हो, कितने टाइम करते होगे, दो टाइम तो फेस वॉश करना ही चाहिए, जैसे मॉर्निंग में भी और नाइट में भी। अब मॉर्निंग में जो आप फेस वॉश करते हो, फेस वॉश करने के बाद आप ये moisturizer यूज़ कर सकते हो और इसके बाद सनस्क्रीन भी अप्लाई कर सकते हो। जिनको रहता है कि अब हम सन में भी जाना है तो सनस्क्रीन भी ऊपर अप्लाई कर सकते हो आप। तो सबसे पहले आपने फेस वॉश कर लिया, फेस वॉश करने के बाद आपको अपनी स्किन को अच्छे से ड्राई कर लेना है। ड्राई का मतलब ऐसा भी नहीं कि पूरा पानी निकल जाए, हल्का सा पानी रहता है तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। उसके बाद आपको इसके वन या टू पंप ले लेने हैं, देन इसको अच्छे से अपनी स्किन पे मसल देना है, ठीक है। इस वे से आपको यूज़ करना है। इसको यूज़ करने के बाद ऐसा भी नहीं कि आपकी स्किन डार्क दिखेगी, कुछ moisturizer के साथ ऐसा रहता है कि आपकी स्किन डार्क सी दिखने लग जाती है, oily skin जिनकी रहती है, तो ऐसा आपको कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा। बस आप इसको प्रॉपरली यूज़ कर सकते हो। इस वजह से वन टाइम यूज़ करो, एनफ है। आप नाइट में भी यूज़ करना चाहते हो कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लगाकर सो सकते हो। कि जिनको चाहिए कि ज़्यादा मतलब moisturizer रहे हमारी स्किन पे, ऐसे मतलब ड्राई सी लगती है हमारी स्किन, तो ये यूज़ कर सकते हो oily skin वाले। अब एक और फंड है, जैसे कि बोला जाता है कि जिनकी भी oily skin है, अगर वो ऊपर से ही moisturizer लगाने लग जाएंगे तो उनका सीबम प्रोडक्शन होना ही कम हो जाएगा। अब ये चीज़ पर्टिकुलर मैंने कोई ट्राई करके देखी नहीं कि मुझे ऐसा कुछ फेस करने को मिला, बट बोला जाता है कि ये चीज़ आपको देखने को मिल सकती है। बॉडी के रिएक्शन के हिसाब से देखा जाए तो हाँ, ये चीज़ हो भी सकती है कि अगर आप इसको मतलब जैसे कि ऊपर से moisturizer लगाने लग जाओगे तो स्किन को पता है कि मेरे तो ऑलरेडी moisturizer पड़ा है, स्किन पे मॉइस्चर पड़ा है, मैं निकल के सीबम ना जाए, सीबम का, का प्रोडक्शन ना हो, तो ये चीज़ भी आपको देखने को मिल सकती है। इसलिए अगर आप एक moisturizer ऊपर से अप्लाई करने लग जाओगे तो आपकी स्किन धीरे धीरे सीबम कम प्रोड्यूस करेगी, जिसके कारण आपकी स्किन पे ज़्यादा ऑयल नहीं आएगा, फिर एक्ने वगैरह भी नहीं होंगे। इसलिए आप moisturizer ट्राई करना चाहते हो, जो लेना चाहते हैं वो ये moisturizer ले सकते हैं, काफ़ी डॉक्टर भी ये रिकमेंड कर देते हैं। तो साइड इफेक्ट की बात करें इस moisturizer की तो कोई ऐसे साइड इफेक्ट नहीं है, ठीक है। ड्राई स्किन वालों के लिए moisturizer नहीं है, आप लोग यूज़ कर सकते हो, बट आपकी स्किन मॉइस्चर नहीं रहेगा आपकी स्किन पे जो चाहिए एक्चुअल में आपकी स्किन को। इसलिए ये सिर्फ oily skin वालों के लिए, ज़्यादा मॉइस्चर इसमें नहीं है कि बहुत ज़्यादा ऑयली सी आपकी स्किन कर देगा या ज़्यादा मॉइस्चर छोड़ देगा। ड्राई स्किन वालों को ज़्यादा मॉइस्चर चाहिए होता है, जिसके कारण उनकी स्किन पर रिंकल्स वगैरह ना आए। ड्राई स्किन वालों के रिंकल्स जल्दी होने लग जाते हैं, एजिंग जल्दी होने लग जाती है। तो आप प्रॉपरली मॉइस्चर यूज़ करते हो, moisturizer यूज़ करते हो तो उनकी स्किन पे रिंकल्स नहीं आते ड्राई स्किन वालों की। और मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस बताऊँ इसके साथ में तो अच्छा moisturizer है, कोई दिक्कत मुझे देखने को नहीं मिली। एक्ने वगैरह भी ऐसी कोई बात मुझे देखने को नहीं मिली कि इसको यूज़ करने के बाद मेरी स्किन पे कोई एक्ने वगैरह हो रही है, ऐसी कोई भी चीज़ देखने को नहीं मिली। तो बेस्ट moisturizer है oily skin वालों के लिए। तो बस आज के वीडियो में इतना ही था। तो I hope आपके लिए वीडियो हेल्पफुल होगी। अगर हेल्पफुल रही तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। और बाकी इंस्टा फॉलो कर लेना, कोई क्वायरीज रहती है, आपके कुछ भी क्वेश्चंस रहते हैं तो आप मुझे यहाँ पे मैसेज करके पूछ सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।